हाँ तो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Akash sharma, स्वागत करता हूं आप सभी का हमारे youtube चैनल sharma ji classes में। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम देखने वाले हैं reasoning का एक बहुत ही शानदार चैप्टर counting of figures. अक्सर दोस्तों एग्जाम में इस चैप्टर से प्रश्न पूछे जाते हैं जिसमें आपको एक आकृति दे दी जाती है और आपसे पूछ लिया जाता है कि इस आकृति में त्रिभुजों या चतुर्भुजों की संख्या बताइए। तो इस टाइप के सवाल आज के इस वीडियो में हम करने वाले हैं। तो दोस्तों वीडियो में आखिर तक बने रहें, सवालों को अच्छी तरह से सीखने के लिए वीडियो को बिल्कुल भी पॉज नहीं करें, ध्यान से सवालों को समझे, तभी आपको सवाल समझ में आएंगे। तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले दोस्तों जल्दी से वीडियो को एक लाइक कर दीजिए और चैनल पर नए हो तो जल्दी से चैनल को subscribe कर लीजिए, साथ ही bell icon को प्रेस कर दीजिए जिससे आपको हमारे आने वाले नए वीडियो का नोटिफिकेशन मिलते रहे। और साथ ही अगर दोस्तों आप हमारे whatsapp group से ऐड होना चाहते हैं तो डिस्प्ले पर नंबर दिया गया है, आप इस नंबर पर Join लिखकर मैसेज सेंड कर सकते हैं, आपको हमारे whatsapp group से ऐड कर दिया जाएगा। तो बिना देर के दोस्तों चलेंगे सीधा वीडियो की तरफ, देखेंगे आज का हमारी पहली आकृति जिसमें गणना करनी है हमें त्रिभुजों की, ठीक है। तो जैसा ही दोस्तों आप यहाँ पर देख पा रहे हैं, पहली आकृति हमें दे दी है, एक ट्रायंगल दे दिया है और उसके अंदर कुछ लाइनिंग है। इसमें आपको बताना है कि इस आकृति में त्रिभुजों की संख्या कितनी है, ठीक है। तो दोस्तों ऐसे सवालों को हल करने के लिए अगर आप इसमें एक एक गिनने बैठोगे तो आपको बहुत ज़्यादा टाइम लग जाएगा, या बहुत सारी आकृति ऐसी भी होती है जिनमें आप साधारण रूप से नहीं गिन पाएंगे कि इसमें कितने त्रिभुज हैं कितने चतुर्भुज हैं। तो इसको करने के लिए दोस्तों एक ट्रिक होती है, वो ट्रिक क्या होती है ध्यान से समझिएगा। जब भी दोस्तों आपको ऐसी आकृति देखने को मिले तो आपको क्या करना है, काउंट करना है, यहाँ से सीरियल नंबर से चलना है, एक दो, ठीक है, एक दो तीन और चार, ठीक है। जितने भी आपको दिए हों एक दो तीन चार पाँच, मैक्सिमम चार या पाँच का सवाल एग्जाम में अक्सर पूछा जाता है, ठीक है। जैसा कि यहाँ पर हमने काउंट कर लिया है, अब हमें क्या करना है दोस्तों, इन सभी को प्लस कर देना है, ठीक है। One plus two plus three plus four, क्या कर देना है, इन सबको हमें प्लस कर देना है। प्लस करेंगे तो कितना आएगा, चार तीन सात दो नौ और एक दस, यानी कि दोस्तों आपका आंसर निकल के आ गया है दस। जी हाँ, इस आकृति में दोस्तों त्रिभुजों की संख्या है वो कितनी है, दस है। इस प्रकार आप ऐसी आकृति की गणना कर सकते हैं और बता सकते हैं कि उसमें त्रिभुजों की संख्या कितनी है, ठीक है। आशा करूँगा कि आपको ट्रिक समझ में आ गई होगी। तो देखते हैं दोस्तों हमारी अगली आकृति इसी पैटर्न पर आधारित होगी, इसलिए आपको इस पैटर्न को अच्छे से समझ लेना है, तभी आप उस आकृति के सवालों को हल कर पाओगे, उसमें गणना कर पाओगे कि कितने त्रिभुज इसमें हैं, ठीक है। बढ़ते हैं अगले सवाल की ओर। तो ये रही दोस्तों हमारी अगली आकृति। ये भी दोस्तों जैसा कि हमने पहला सवाल किया है उसी पैटर्न पर आधारित सवाल है, इसको ध्यान से समझिएगा। इसको भी आपको कैसे काउंट करना है, सिंपल सा इसमें नंबर काउंट करेंगे, one plus two plus three plus four, ठीक है। इनको काउंट करने के बाद दोस्तों सिंपल से यहाँ पर इनको प्लस कर लेना है, one plus two plus three plus four, कितना हो जाएगा दोस्तों जोड़ने पर, चार तीन सात दो नौ और एक दस हो जाएगा, ठीक। यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं, लेकिन अभी ऊपर वापस से काउंट करना है दोस्तों, ठीक है। वापस से काउंट करेंगे हम वन टू थ्री और फोर, ठीक है। इनको भी काउंट कर लेते हैं, one plus two plus three plus four, ठीक है। कितना हो जाएगा ये भी, चार तीन सात दो नौ और एक दस, ये भी कितना हो जाएगा दोस्तों, दस हो जाएगा। इनको टोटल कर लेंगे, कितना आ जाएगा, बीस। ये निकल के आ जाएगा आपका इसका राइट आंसर, यानी कि इस सवाल में या इस आकृति में जो दो त्रिभुजों की संख्या है दोस्तों वो कितनी है, बीस है। दोस्तों इस सवाल को आप एक और ट्रिक से कर सकते हो। कैसे, जैसा कि आपको सवाल में देख लेना है यहाँ पर कितने पार्टीशन दिए हैं, एक ये लाइन दी है दोस्तों, तो पार्टीशन कितने हो गए, एक पार्टीशन ये हो गया और एक पार्टीशन ये हो गया, ठीक है। तो इसको आप एक पार्टीशन को काउंट कर लेंगे, कितना हो जाएगा आपका, दस हो जाएगा। दस में आपके जितने भी पार्टीशन हो, एक पार्टीशन हो, दो पार्टीशन हो, तीन पार्टीशन हो, उसका क्या कर देंगे आप, गुणा कर देंगे, तो आपका यहाँ से भी कितना निकल के आएगा, बीस निकल के आएगा, ठीक है। अगला सवाल मैं आपको इस टाइप से बता देता हूँ, वो उसको हम दूसरी ट्रिक से करेंगे, जैसा कि अभी मैंने आपको यहाँ पर समझाया, ठीक है। देखते हैं दोस्तों हमारी अगली आकृति कौन सी है। तो ये रही दोस्तों आपकी अगली आकृति। इसमें भी आपको काउंट करना है कि इसमें त्रिभुजों की जो संख्या है वो कितनी है, ठीक है। तो इसको कैसे करेंगे दोस्तों, जैसा कि मैंने आपको पहले ट्रिक बता दी है, दो तरीके इसके मैंने आपको बताए हैं। एक तो सिंपल सा सभी को प्लस कर सकते हैं आप, पहले काउंट कर लेते हैं कितने हैं, वन टू थ्री फोर, ठीक है। इनको क्या कर लेंगे, सबसे पहले काउंट कर लेंगे, one plus two plus three plus four, कितना आएगा दोस्तों, चार तीन सात दो नौ और एक दस निकल के आएगा। अब आप चाहें तो इनको वापस से काउंट कर सकते हैं, एक दो तीन चार इनको जोड़ेंगे, फिर एक दो तीन चार उनको जोड़ेंगे, फिर एक दो तीन चार, ऐसे करके सभी को जोड़ लेंगे। और अगर आप इससे शॉर्ट ट्रिक से करना चाहते हैं, टाइम आपका एग्जाम में आप बचाना चाहते हैं, तो कैसे करेंगे दोस्तों, मैंने आपको पिछले सवाल में बताया था, पार्टीशन काउंट कर लेंगे कि पार्टीशन कितने दी हैं। एक पार्टीशन ये है, एक ये है, एक ये है और एक ये है। कितने लाइन देख लेना है तो आपको पार्टीशन पता चल जाएगा। एक दो तीन पार्ट, तीन लाइन है तो पार्टीशन कितने हो जाएंगे टोटल आपके चार, ठीक है। एक दो तीन और चार, कितने पार्टीशन हो गए दोस्तों हमारे, चार पार्टीशन हो गए। तो सिंपल सा आपको इसमें क्या कर लेना है, चार का गुणा कर लेना है, तो आपका निकल के आ जाएगा चालीस, ठीक है। कितना निकल के आ जाएगा चालीस, जो कि हो जाएगा इसका राइट आंसर। यानी कि इस आकृति में जो त्रिभुजों की संख्या दोस्तों वो कितनी है, चालीस है, ठीक है। आशा करूँगा दोस्तों कि आपको ये वाला टाइप अच्छे से समझ में आ गया होगा। देखते हैं दोस्तों हमारी अगली आकृति कौन सी है। जैसा कि दोस्तों आपको अगली आकृति आप देख पा रहे हैं, सिंपल सी आकृति दी गई है, लेकिन ये आपको क्यों बता रहा हूँ दोस्तों, क्योंकि हमारा अगला जो सवाल है वो इसी पैटर्न पर आधारित होगा, ठीक है। इसमें आपको जैसे काउंट कैसे करना है दोस्तों, वन और टू, तो इसमें जो हमारे ट्रायंगल हो जाएंगे, त्रिभुज हो जाएंगे, वो कितने हो जाएंगे दोस्तों टोटल, हम क्या करते हैं वन प्लस टू करते हैं तो कितने हो जाएंगे टोटल, तीन त्रिभुज हो जाएंगे, ठीक है। आपको जहां पर भी दोस्तों ऐसी आकृति देखने को मिले, सिंपल सा त्रिभुज हो और उसके बीच में एक लाइन हो, तो उसमें आपको तीन त्रिभुज काउंट करना है, ठीक है। हमने यहाँ पर देख लिया है कितने त्रिभुज होते हैं, तीन त्रिभुज उसमें होते हैं, ठीक है। अगला सवाल जो होगा आपका या अगली आकृति होगी वो इसी बेस्ड पर आधारित होगी। जब तक आपको यही नहीं पता होगा कि इस त्रिभुज होता है, सिंगल लाइन होती है, उसमें तीन त्रिभुज होते हैं, आप उस आकृति की गणना नहीं कर पाएंगे, ठीक है। इसलिए इसको समझ लीजिए। अब चलते हैं अगली आकृति की ओर, उसको ध्यान से समझिएगा।
तो ये रही दोस्तों हमारी अगली आकृति। देखने में आपको बहुत डिफिकल्ट लग रही होगी, लेकिन इसमें थोड़ा सा बेसिक दोस्तों जो पिछला सवाल बताया था उसी सवाल पर यह आधारित होगी, ठीक है। सिंपल सा आप जो जैसा कि दोस्तों इसमें देख पा रहे होंगे, जैसा कि यहाँ पर ये त्रिभुज बना हुआ है, ठीक है, और इसमें सिंगल सी लाइन है। तो मैंने आपको क्या बताया था, ऐसे त्रिभुजों में कितने त्रिभुज होते हैं, तीन होते हैं। इधर भी ऐसी आकृति बन रही है दोस्तों, इसमें भी हम तीन त्रिभुज गिनेंगे। इधर भी वैसी आकृति बन रही है दोस्तों, ठीक है, त्रिभुज है, बीच में लाइन है एक सिंगल, तो तीन त्रिभुज यहाँ से बनेंगे, ठीक है। इतना समझ में आ गया। फिर अंदर चलेंगे, अंदर देखेंगे यहाँ पर भी वैसी ही सेम आकृति बन रही है, तो तीन इसके हम काउंट करेंगे, ठीक है। इसके बाद में एक आकृति आप यहाँ देखेंगे दोस्तों वैसी ही वैसी बन रही है, तो इसके तीन काउंट करेंगे। फिर एक आकृति यहाँ पर आपको ऐसी की ऐसी देखने को मिलेगी, इसके आपको तीन ट्रायंगल काउंट करना है, ठीक है। यहाँ तक समझ में आ गया, कोई दिक्कत नहीं है। जहाँ पर आपको दोस्तों ऐसी आकृति देखने को मिल जाए उसमें कितने ट्रायंगल होते हैं, कितने त्रिभुज होते हैं, तीन। ये मैं आपको पिछले सवाल में समझा चुका हूँ और इसीलिए मैंने उसमें समझाया था ताकि आपको अगले सवाल में कोई भी दिक्कत नहीं हो। सिंपल सा दोस्तों पहले इनको काउंट कर लेते हैं, एक दो तीन चार पाँच छः, कितनी बार है, तीन प्लस तीन प्लस तीन प्लस तीन प्लस तीन प्लस तीन, कितनी बार है, एक दो तीन चार पाँच छः बार है, ठीक है, एक दो तीन चार पाँच और छः। अब दोस्तों ये तो होगा हमारे इस आकृति वाले त्रिभुज, ठीक है। अब दोस्तों इसमें कुछ बड़े-बड़े त्रिभुज भी देखेंगे। सबसे पहले तो एक हमारा ये वाला त्रिभुज हो जाएगा, ठीक है। ध्यान से अगर आप देखोगे तो एक तो बड़ा त्रिभुज हो जाएगा हमारा, तो एक ये प्लस करेंगे, ठीक है। इसके बाद एक ये वाला हो जाएगा दोस्तों, इसको भी हमने काउंट नहीं किया है, ठीक है। देख पा रहे होंगे आप, ये एक त्रिभुज बन रहा है, एक मैं ये वाला प्लस करूंगा। इसके बाद में एक आप यहाँ पर देख पा रहे हैं अंदर छोटा सा त्रिभुज, ठीक है, इसको हम काउंट करेंगे। तो ऐसे ऐसे काउंट करके कितने हो जाएंगे टोटल कर लेंगे, तीन तीन छः तीन नौ तीन बारह तीन पंद्रह तीन अट्ठारह उन्नीस बीस और एक इक्कीस, यानी कि इस आकृति में जो त्रिभुजों की संख्या होगी दोस्तों वो कितनी होगी, इक्कीस होगी, ठीक है। समझ में दोस्तों आपको आ गया होगा। जैसे भी आपको यहाँ पर आकृति देखने को मिले त्रिभुज वाली, बीच में एक सिंगल लाइन है, उसमें तीन त्रिभुज आपको काउंट करने हैं। ऐसी जितनी आकृति बन रही है उनके तीन तीन काउंट कर लीजिए, और उसके बाद एक्स्ट्रा कोई त्रिभुज बन रहा है जो हमने काउंट नहीं किया है तो उसको देख लीजिए। तो कौन कौन से थे इसमें, एक ये बड़ा वाला था, एक ये बड़ा वाला त्रिभुज था और एक ये त्रिभुज हमने काउंट नहीं किया था, ठीक है। ऐसे करके आप टोटल करोगे तो कितने निकल के आएंगे आपके इक्कीस त्रिभुज, ठीक है। आशा करूंगा दोस्तों कि आपको ये वाला सवाल समझ में आ गया होगा। चलते हैं अगले सवाल की ओर। तो ये रही दोस्तों हमारी अगली आकृति। इस आकृति में आपको बताना है कि इसमें त्रिभुजों की संख्या कितनी है, ठीक है। तो आप कैसे बताएंगे दोस्तों, तो ऐसे सवालों करने की क्या ट्रिक है दोस्तों, यहाँ से आपका नंबर काउंट करना शुरू करेंगे, वन टू थ्री फोर, ठीक है। ऐसा ज़रूरी नहीं आप यहीं से चालू करें, आप वन टू थ्री फोर ऐसे कर सकते हैं, वन टू थ्री फोर कहीं से भी काउंट करें, लेकिन हमें काउंट कर लेना है सीरियल से, एक दो तीन चार पाँच छः जितने भी हों काउंट कर लेना। तो कितने हो गए दोस्तों आपके ये कितने हो गए दोस्तों? चार त्रिभुज हो गए, ठीक है। अब सिंपल सा इसमें करना क्या है, दो का गुणा कर देना है, ठीक है। जितने भी आप हमारे काउंटिंग में आते हैं, एक दो तीन चार आए, तो चार का क्या कर देना है, दो में गुणा कर देना है, तो आपका आंसर निकल के आ जाएगा आठ, ठीक है। ये हो जाएगा इसका राइट आंसर दोस्तों, यानी कि इस आकृति में त्रिभुजों की संख्या कितनी है, आठ है, ठीक है। ये दो का गुणा क्यों करते हैं दोस्तों, इसमें जितने भी विकर्ण हो, ठीक है, इस आकृति में विकर्ण कितने हैं, दो हैं, ठीक है। तो विकर्ण का गुणा हम इसमें करते हैं तो हमारा आंसर निकल के आ जाता है, ठीक है। अगर दोस्तों ध्यान देने वाली बात इसमें क्या है, विकर्ण दोस्तों वही होते हैं जो भुजा से कोने से लेकर कोने तक मिलता है। अगर मैं यहाँ पर एक लाइन ऐसे खींच दूँ तो ये दोस्तों विकर्ण की गिनती में नहीं आएगा, ठीक है। हम काउंटिंग करेंगे तो कितने हो जाएंगे, एक दो तीन चार पाँच छः हो जाएंगे, लेकिन विकर्ण ऐसा नहीं है कि फिर आप एक दो तीन गिने, तीन विकर्ण नहीं है दोस्तों। विकर्ण कितने रहेंगे, हमेशा दो ही रहेंगे, ठीक है। ये विकर्ण नहीं है, ये क्या होता है, समद्विभाजक होता है, ठीक है। देखते हैं दोस्तों अगली आकृति हमारी कौन सी है। ये रही दोस्तों आपकी अगली आकृति। जैसा कि मैं पिछले सवाल में समझा चुका हूँ, सेम वैसा ही पैटर्न है इसका। इसमें भी क्या करेंगे, आप काउंटिंग करना शुरू करेंगे, one two three four five six, कितने हैं दोस्तों टोटल, सिक्स हैं। इसमें हम क्या करते हैं, दो का गुणा करते हैं, ठीक है। आप या तो ऐसे याद रख लीजिए कि हमें दो का गुणा करना है, या आप ऐसे याद रख लीजिए कि हमें विकर्ण का गुणा करना है। विकर्ण कितने हैं दोस्तों, विकर्ण एक तो ये होगा क्योंकि ये कोने से लेकर कोने तक जा रहा है, और एक विकर्ण ये होगा इस कोने से एक कोने, इस कोने तक, ठीक है। ये वाला विकर्ण नहीं होता है, ठीक। ये क्योंकि कहाँ से आ रहा है, भुजा के मध्य से आ रहा है, तो ये विकर्ण नहीं है, ठीक है। जो कोने से आता है वो विकर्ण होता है। तो इसमें गुणा काय का कर देंगे हम, दो का, हमारा आंसर निकल के आ जाएगा दोस्तों कितना, बारह। छः दूना कितना होता है, बारह होता है। यानी कि इस आकृति में जो त्रिभुजों की संख्या है दोस्तों वो कितनी है, बारह है, ठीक है। आशा करूँगा कि आपको सवाल समझ में आ गया होगा। तो ये रही दोस्तों हमारी अगली आकृति। मुझे पता है कि आप में से ज़्यादातर लोग इस आकृति का आंसर बता दोगे क्योंकि आपको पिछले सवाल समझ में आ गए होंगे दोस्तों। क्या करते हैं हम, काउंटिंग करते हैं, one two three four five six seven और एट। कितने हो गए दोस्तों हमारे, एट हो गई काउंटिंग, ठीक है। तो यहाँ पर हम क्या करते हैं, आठ में गुणा काय का करूँगा दोस्तों मैं दो का, ठीक है। आप सिंपल सा ऐसा ही याद रख लीजिए कि हमें ऐसी आकृति में टोटल करने के बाद में गुणा काय का कर लेना है दो का, तो हमारा आंसर निकल के आ जाएगा आठ दूना की सोलह। यानी कि इस आकृति में त्रिभुजों की जो संख्या है दोस्तों वो कितनी है, सोलह है, ठीक है। भाई इसी आकृति को आप गिनना सीख गए दोस्तों। चलते हैं अगली वाली आकृति की ओर, जो कि इसी पैटर्न पर आधारित होगी, लेकिन थोड़ा सा उसका लेवल क्या होगा, बढ़ गया होगा, ठीक है। देखते हैं दोस्तों हमारा अगला क्वेश्चन। ये रही दोस्तों आपके अगली आकृति। आकृति देखकर डरने वाली बात बिल्कुल भी नहीं है दोस्तों, सिंपल से इसकी वही ट्रिक है। काउंट करना आप शुरू करेंगे, लेकिन इस बार काउंट दो बार करेंगे दोस्तों। क्यों? क्योंकि इस बार वर्ग के अंदर वर्ग दिया गया है, ठीक है। तो ट्रिक क्या रहती है हमारी, यहाँ से काउंट कर लेते हैं हम, one two three four five six seven एट। यहाँ तक समझ में आया दोस्तों। मैं क्या करता हूँ, फिर आठ में गुणा काय का करते हैं हम, दो का कर दें, ठीक है। एक तो ये हो गया हमारा, फिर लगाएंगे प्लस, प्लस क्यों लगाएंगे, अभी हमारे और भी बचे हुए हैं त्रिभुज, कौन कौन से, अंदर वाली त्रिभुज बचा है ये वाला, इसको काउंट करेंगे one two three four five six seven eight, कितने हो गए दोस्तों, आठ ये हो गए। इस आठ में भी क्या करूँगा, दो का गुणा करूँगा, ठीक है। पहले बाहर वाले हमने काउंट कर लिए आठ, आठ में दो का गुणा कर दिया, फिर उसमें और भी जोड़ना है अभी क्योंकि अंदर वाले बचे हुए हैं तो प्लस लगाएंगे, फिर काउंट करेंगे कितने हो जाएंगे, आठ हो गए, तो आठ में गुणा काय का करेंगे, दो का, ठीक है। कितना हो जाएगा दोस्तों ये आठ दूना सोलह प्लस आठ दूना सोलह, यानी कि सोलह और सोलह जोड़ेंगे तो आपका आंसर निकल के आ जाएगा कितना, बत्तीस। इस आकृति में जो दोस्तों त्रिभुजों की संख्या है वो कितनी है, बत्तीस है, ठीक है। इस सवाल को दोस्तों आप एक और ट्रिक से कर सकते हैं, ठीक है, उसमें आपको इतना काउंट करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। अगले सवाल में वो वाली ट्रिक भी मैं आपको समझा देता हूँ, ठीक है। तो ये रही दोस्तों अगली आकृति, इसमें कैसे काउंट करेंगे। इस बार दोस्तों हम तीन बार, जैसे यहाँ पर एक वर्ग ये वाला दिया है, एक ये दिया है और एक इसके अंदर दिया है, इसको पूरे को हम काउंट नहीं करेंगे दोस्तों। इसकी एक और शॉर्ट ट्रिक बताऊंगा जिससे कि आपका एग्जाम में टाइम बचेगा, ठीक है। एक बार हम काउंट करेंगे, बस बाहर से देख लेते हैं, one two three four five six seven eight, कितने निकल के आए दोस्तों हमारे, आठ, ठीक है। आठ में हम क्या करते हैं, पहले तो दो का गुणा करेंगे, ठीक है। आठ दूना की कितना हो जाएगा दोस्तों, सोलह। अब इस सोलह में क्या करना है दोस्तों, आपको सिंपल सा देख लेना है कितने वर्ग हैं, एक दो तीन है, तो मैं यहाँ पर तीन का गुणा कर देता हूँ, यानी कि सोलह दूना बत्तीस और सोलह दिया अड़तालीस, कितना हो जाएगा इसका हमारा राइट आंसर दोस्तों अड़तालीस, यानी कि इस आकृति में जो त्रिभुजों की संख्या वो कितनी है दोस्तों, अड़तालीस है, ठीक है। अगर दोस्तों आप इसको पहली विधि से करके मैं आपको बता देता हूँ, आपको अगर ऐसा लग रहा है कि पिछली विधि से करेंगे तो आंसर अलग आएगा, ठीक है, तो उससे भी मैं आपको करके बता देता हूँ। पहले बाहर वाले हमने काउंट किए तो कितना हुआ, आठ गुणा में क्या करेंगे हम, दो करेंगे, ठीक है, प्लस फिर अंदर काउंट करना शुरू करेंगे, one two three four five six seven और एट, ठीक है। इसको काउंट करेंगे दोस्तों यहाँ पर भी कितना हो जाएगा आपका, आठ गुणा दो, ठीक है, कितना हो जाएगा आठ गुणा दो, यहाँ पर भी करेंगे फिर प्लस करेंगे, ठीक है। यहाँ पर दोस्तों थोड़ी सी आकृति में मिस्टेक हो गई, यहाँ पर भी आपको क्या कर लेना है, ऐसे लाइनिंग करना है, ठीक है। इस बार फिर हम अंदर से काउंट करना शुरू करेंगे दोस्तों, अंदर से आप वापस काउंट करोगे तो ये कितना हो जाएगा, one two three four five six seven और एट, ठीक है। तो यहाँ पर से भी कितना निकल के आएगा दोस्तों हमारा, आठ गुणा दो, ठीक है। अब आप इनको जोड़ लीजिए, आठ दूना सोलह प्लस आठ दूना सोलह प्लस आठ दूना सोलह, कितना हो जाएगा दोस्तों, सोलह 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 अड़तालीस। आप कोई सी भी ट्रिक से करोगे दोस्तों आपका आंसर निकल के वही आएगा, चाहे कोई सी भी ट्रिक से कर लो, पहली वाली ट्रिक से कर लो या दूसरी वाली ट्रिक से कर लो, ठीक है। इस सॉरी इस आकृति में जो त्रिभुजों की संख्या वो कितनी है दोस्तों, अड़तालीस है, ठीक है। चलते हैं दोस्तों हमारी अगली वाली आकृति की ओर। तो ये रही दोस्तों आपकी अगली आकृति। सवाल को देखकर डरना बिल्कुल भी नहीं है, ठीक है। अगर आप इसको ध्यान से देखेंगे दोस्तों तो बिल्कुल आपको सवाल इजी लगेगा, ठीक है। दो ट्रिक इसमें आपकी काम करेगी जो दो मैं आपको बता चुका हूँ पहले, ठीक है। सबसे पहले दोस्तों इतना इतना देखेंगे आप, ठीक है। इतना अगर आप देखेंगे तो इसकी ट्रिक तो दोस्तों आपको पता ही है क्या करना है, काउंट करना है one two three four five six seven eight, ठीक है। कितने हो जाएंगे हमारे यहाँ से आठ, गुणा का का करूँगा दोस्तों मैं दो का। ये ट्रिक आपको पता है कि दो का गुणा मैंने क्यों करा, क्योंकि विकर्ण कितने हमारे दो है और ठीक है, हम दो का गुणा करते ही आ रहे हैं तो कितना हो जाएगा आठ दूना सोलह, ठीक है। लेकिन अभी टोटल नहीं हुआ है दोस्तों, ठीक है। सोलह तो इतने काउंट कर लिए। अब अगर आप ध्यान से देखोगे दोस्तों तो ये आपका वो वाला त्रिभुज बन रहा है जो मैं आपको एक सवाल में मैंने आपको बताया था, स्पेशली अलग से बताया था, सिंपल सा सवाल था फिर भी अलग से बताया था। क्यों? क्योंकि मुझे पता है कि वो आपको आगे सवाल में काम आएगा, ठीक है। अब इस आकृति को अगर हम देखें दोस्तों तो ये हमारी वो वाली आकृति बन रही है, यहाँ पर छोटी सी मैं आपको बना के बता देता हूँ, ठीक है, ये वाली, ठीक। तो इसकी हम काउंटिंग कैसे करते थे, वन टू और इनको आपस में काउंट कर लेते थे, ठीक है। तो यहाँ से करेंगे वन टू, तो इनको काउंट करेंगे तो कितना हो जाएगा दोस्तों, दो और एक तीन, ठीक है। यहाँ से कितने त्रिभुज बन गए हमारे, तीन बन गए। अब ये तो हो गया दोस्तों, ये वाली अलग आकृति काउंट कर ली और ये वाली आकृति अलग हमने काउंट कर ली। अब इसमें मुख्य रूप से जो ध्यान देने वाली बात है वो क्या है कि यदि इन दोनों आकृति को मिला के और भी कुछ बन रहा है त्रिभुज तो वो हमें देखना है, ठीक है। ध्यान से अगर आप दोस्तों देखो तो इसमें दो त्रिभुज और बनेंगे दोनों आकृतियों को अगर हम मिलाएं, ठीक है। ध्यान से देखिएगा ये वाला, ठीक है, ये एक त्रिभुज बन रहा है दोस्तों इधर, ठीक है, और ऐसा का ऐसा ही एक त्रिभुज इधर बनेगा, ठीक है। समझ में आ गया दोस्तों। ये वाली ये वाली आकृति हमने सेफ काउंट कर ली और ये वाली आकृति सेफ काउंट कर ली, लेकिन इन दोनों को साथ साथ में दिया गया है, यानी कि इन साथ इनको साथ में मिला के भी कुछ आकृति बन रही होगी, ठीक है। तो एक त्रिभुज इधर बन रहा है हमारा, ठीक है, एक ये हो गया और एक त्रिभुज इधर से बन रहा है तो एक ये हो गया, तो कितने हो गए दोस्तों, दो त्रिभुज यहाँ से हो गए। अब करेंगे इनको काउंट, सोलह तीन उन्नीस और दो इक्कीस, ये हो जाएगा दोस्तों आपका इसका राइट आंसर। इस आकृति में जो त्रिभुजों की संख्या दोस्तों वो कितनी है, इक्कीस है, ठीक है। आशा करूंगा दोस्तों कि आपको सवाल में कोई भी दिक्कत बिल्कुल भी नहीं होगी, ठीक है। ये रहा दोस्तों आज का हमारा मोस्ट आईएमपी सवाल। इस टाइप के सवाल अक्सर आपको एग्जाम में देखने को मिल जाएंगे कि इस आकृति में बताइए कि त्रिभुजों की संख्या कितनी है, ठीक है। तो ट्रिक दोस्तों फॉलो करने से पहले आकृति को ध्यान से देखेंगे कि आकृति किस टाइप की बन रही है। जो बेसिक आकृति हमने सीखी है वही आपको इसमें काम आएगी। जितना बड़ा सवाल होगा और आपने जो बेसिक इसका सीखा है वही आपको इसमें काम आएगा, ठीक है। तो यहाँ पर देखेंगे दोस्तों हमारी कौन सी आकृति बन रही है, आप इसको ध्यान से देखेंगे, ठीक है। इतना इतना देखेंगे पार्टीशन, तो हमारी आकृति बन रही है इस वर्ग वाली, इसको हम कैसे काउंट करते थे, वन टू थ्री फोर, ठीक है, इसको काउंट कर लिया। इधर वाली आकृति को भी ऐसे ही काउंट कर लेंगे दोस्तों, वन टू थ्री फोर, ठीक है, इतना कर लिया। अब क्या करते क्या करते थे दोस्तों, हम यहाँ पर चार गुणा दो करेंगे। दो का गुणा क्यों करूँगा, विकर्णों की संख्या के कारण, ठीक है। इधर भी कर लेंगे चार गुणा दो, तो इधर से कितने निकल के आ गए हमारे त्रिभुज, चार दुना की आठ त्रिभुज तो यहाँ से निकल के आ गए और आठ त्रिभुज यहाँ से निकल के आ गए। यहाँ तक आपको कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। लेकिन मुख्य रूप से ध्यान देने वाली बात क्या है दोस्तों, इन आकृतियों को साथ में दिया गया है, यानी कि इनमें और भी त्रिभुज छुपे हुए हैं, वो आपको इसमें ढूंढना है कि दोनों आकृतियों को मिला के इसमें कौन-कौन से त्रिभुज बन रहे हैं, ठीक है। अगर दोस्तों आप ध्यान से देखोगे तो इसमें त्रिभुज कितने बन रहे हैं, एक ये वाला त्रिभुज इन दोनों को मिला के इसमें बन रहा है, ठीक है। कितना बड़ा त्रिभुज बन रहा है दोस्तों, एक ये त्रिभुज बन रहा है और ऐसा का ऐसा ही एक त्रिभुज बनेगा ये वाला, ठीक है। त्रिभुज दोस्तों मैं आपको बना के बता दे रहा हूँ, ठीक है। एक ये त्रिभुज बन गया और एक ये त्रिभुज बन गया, यानी कि दो त्रिभुज हमारे और बन गए, ठीक है। आठ और आठ सोलह, सोलह में आप दो जोड़ोगे तो कितना हो जाएगा दोस्तों हमारा अट्ठारह, यानी कि इस आकृति में जो त्रिभुजों की संख्या होगी टोटल वो कितनी होगी दोस्तों, अट्ठारह होगी, ठीक है। इसकी ट्रिक मैं आपको अगले सवाल में बताऊंगा कि इस सवाल को एक और ट्रिक से आप कैसे करते कर सकते हैं अगर आपको ये नहीं देखना आता है कि यहाँ पर कौन सी आकृति बन रही है दोनों को मिला के, ठीक है। अगला सवाल इस टाइप का एक और देख लेते हैं। तो ये रही दोस्तों आपकी अगली आकृति, इसमें भी आपको बताना है कि त्रिभुजों की संख्या इसमें कितनी है। सेम पिछले पैटर्न पर आधारित सवाल है, लेकिन इसमें एक एक्स्ट्रा ट्रिक मैं आपको बताऊंगा जिससे आपको फिगर ढूंढने में इसमें गलती नहीं होगी कि इसमें छिपे हुए जो त्रिभुज है वो कितने। सबसे पहले तो हम छोटे-छोटे पार्ट इसका कर लेते हैं, एक ये वाला पार्टीशन हो जाएगा, एक बीच वाला हो जाएगा और एक ये हो जाएगा। इनको काउंट कर लेते हैं दोस्तों, वन टू थ्री फोर, चार का गुणा दो में करूँगा मैं यहाँ पर, चार दूना की आठ, ठीक है, यहाँ से बन गए। फिर ऐसा करेंगे यहाँ पर वन टू थ्री फोर, तो यहाँ से भी कितना हो जाएगा चार गुणा दो। फिर इधर वैसा ही करेंगे वन टू थ्री फोर, यहाँ से भी क्या हो जाएगा दोस्तों चार गुणा दो, ठीक है। कितने हो गए टोटल जोड़ लेंगे यहाँ पर, चार दूना आठ यहाँ से हो गए, फिर चार दूना आठ प्लस चार दूना की आठ, टोटल कितने हो गए आठ दूना सोलह और आठ त्रिया चौबीस। ये तो सिंपल आकृति जो हमें दिख रही है वो हो गए, ठीक है। लेकिन अब इसमें छिपे हुए जो ट्रायंगल हैं उनको आप कैसे पहचानेंगे, ठीक है। सबसे पहले तो दोस्तों मैं आपको बता देता हूँ इसकी ट्रिक, ठीक है। फिर आपको इसमें ढूंढकर भी बताऊंगा कि कौन-कौन से त्रिभुज है जो इसमें बन रहे हैं इन आकृतियों को मिला के, ठीक है। आपको दोस्तों कौन सी चीज़ें देखना है, बीच में जितनी भी लाइनें हैं इनसे कितने बिंदु बन रहे हैं। एक बिंदु यहाँ से बनेगा, एक बिंदु यहाँ से बनेगा, एक यहाँ से और एक यहाँ से, ठीक है। अगर यहाँ पर एक और लाइन होती तो उसको भी हम काउंट करते, आसपास वाली आपको नहीं देखना है, सिर्फ बीच में देखना है, ठीक है। तो चार बिंदु बन रही है तो चार को आप यहाँ पर प्लस कर दीजिए, कितना हो जाएगा आपका अट्ठाईस, ये हो जाएगा आपका इसका राइट आंसर। अब दोस्तों मैं आपको बताता हूँ कि चार त्रिभुज आपके कौन कौन से बन रहे हैं, ठीक है। एक त्रिभुज बन रहा है आपका ये वाला, ठीक है, एक, एक के बाद देखेंगे दोस्तों दो, ठीक है, समझ में आया। ऐसे के ऐसे ही ऊपर बनेंगे तीन, ठीक है, एक यहाँ से बनेगा ऐसे करके चार, ठीक है। तो दोस्तों पिछला सवाल भी मैं आपको बता देता हूँ कि अगर आप ट्रिक से करोगे तो कैसे निकल के आएगा आंसर उसका। तो जैसा कि दोस्तों आप इस आकृति को देख पा रहे हैं, इसमें एक ही लाइन है, तो इसमें भी आप कितने बिंदु बना लेंगे, एक बिंदु यहाँ बन जाएगा और एक बिंदु यहाँ बन जाएगा। तो हमारे यहाँ से आठ थे, आठ यहाँ से थे, कितने हो गए थे, सोलह हो गए थे। और सोलह में जितने भी बिंदु हों उतनी आपको जोड़ लेना है, दो बिंदु, फिर आपको देखने की ज़रूरत ही नहीं है कि ये त्रिभुज कौन कौन से बन रहे हैं, ठीक है। लेकिन अगर आप देख के बनाएं तो और अच्छी बात है, ठीक है। कितने हो गए त्रिभुज इसमें, तो हो गए हमारे अट्ठारह, और इसमें कितने हो गए दोस्तों अट्ठाईस, ठीक है। आठ यहाँ से हुए, आठ यहाँ से, आठ यहाँ से, सोलह, तो ये हो गए, सॉरी सोलह नहीं चौबीस हो गए हमारे, और चार बिंदु हो गई हमारी, तो चार और जोड़ लेंगे तो कितना हो जाएंगे चौबीस और चार अट्ठाईस, यानी कि इस आकृति में त्रिभुजों की जो संख्या है वो कितनी है दोस्तों, अट्ठाईस है, ठीक है। आशा करूँगा दोस्तों कि आपको सवाल समझ में अच्छे से आ रहे होंगे, बिल्कुल भी कोई दिक्कत नहीं होगी। अगर दोस्तों आपको सवाल समझ में आ रहे हैं तो वीडियो को एक लाइक जरूर करें, ठीक है। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। तो ये रहा दोस्तों हमारा अगला सवाल। जैसे कि आप आकृति देख पा रहे हैं दोस्तों, इसमें आपसे पूछा जाएगा कि इसमें त्रिभुजों की संख्या कितनी है, ठीक है। अगर दोस्तों आप काउंट करना शुरू करोगे तो आप ऐसे काउंट इसमें नहीं कर पाओगे कि इसमें त्रिभुजों की संख्या कितनी है। इस सवाल को करने की ट्रिक क्या है दोस्तों, इसमें एक ही ट्रिक काम करेगी, आपको सिंपल सा याद रखना है, इसमें पार्टीशन देखना है कितना है, एक पार्टीशन, दो पार्टीशन, तीन पार्टीशन और चार पार्टीशन। कितने पार्टीशन इसमें टोटल, एक दो तीन चार, ठीक है। अधिकतम एग्जाम में दोस्तों आज तक कितने पार्टीशन वाला पूछा गया है, पांच पार्टीशन वाला, और कम से कम कितना वाला पूछा गया है, तीन वाला, और अधिकतर जो पूछा जाता है वो कितने वाला पूछा जाता है, चार पार्टीशन वाला, ठीक है। इसलिए हमने कौन सा सवाल लिया, चार पार्टीशन वाला। यहाँ पर आपको सिंपल सा याद ही रखना पड़ेगा दोस्तों कि ऐसे सवालों में जब तीन पार्टीशन आपके होंगे तो उसमें त्रिभुजों की संख्या कितनी होती है, तेरह, ठीक। इसकी कोई भी ट्रिक नहीं है, डायरेक्ट आपको ये याद रखना पड़ेगा कि अगर ऐसे तीन पार्टीशन होते हैं, ठीक है। यहाँ पर दोस्तों ये वाला पार्ट नहीं होता, इसका सिर्फ ऊपर ऊपर वाला पार्ट होता, तो इसमें त्रिभुजों की संख्या कितनी होती, तेरह। यहाँ पर अगर चार पार्टीशन होंगे दोस्तों तो आपकी जो त्रिभुजों की संख्या होगी वो कितनी होगी, सत्ताईस, ठीक है। जैसा कि यहाँ पर चार पार्टीशन है तो त्रिभुजों की संख्या कितनी हो जाएगी दोस्तों, सत्ताईस, ठीक। यहाँ तक समझ में आया। और पाँच वाला और देख लीजिए दोस्तों, क्योंकि अधिकतर पाँच वाला पूछा गया है, इससे ज़्यादा नहीं पूछा गया है कि छः पार्टीशन वाला आज तक सवाल एग्जाम में नहीं पूछा गया है, ठीक है। पाँच पार्टीशन वाला मैं आपको बता देता हूँ कि अगर पाँच पार्टीशन होते हैं, ठीक है, इसमें एक पार्टीशन और अगर नीचे बढ़ा दिया जाता दोस्तों यहाँ पर, तो फिर आपसे पूछा जाता है कि इसमें त्रिभुजों की संख्या कितनी है, तो कितनी हो जाती है दोस्तों, अड़तालीस, ठीक है। आपको ये तीनों चीज़ें याद रखना है। अगर ऐसी आकृति में पार्टीशन तीन है तो त्रिभुजों की संख्या तेरह होगी, पार्टीशन अगर चार है तो त्रिभुजों की संख्या सत्ताईस होगी, और पार्टीशन अगर पाँच है तो त्रिभुजों की संख्या दोस्तों अड़तालीस होगी। आशा करूंगा कि आपको सवाल में कोई दिक्कत नहीं होगी, ठीक है। बट तो ये थे दोस्तों हमारे आकृति गिनने वाले कुछ महत्वपूर्ण सवाल। आशा करता हूँ दोस्तों कि आपको सवाल समझ में आए होंगे और आज का वीडियो भी पसंद आया होगा। दोस्तों अगर आपको आज का वीडियो पसंद आया तो वीडियो को एक लाइक जरूर करें, और आप चाहते हैं कि हम आगे भी आपके लिए ऐसे महत्वपूर्ण वीडियो लाते रहें तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, साथ ही में bell icon को प्रेस कर दें जिससे आपको हमारे आने वाले नए वीडियो के नोटिफिकेशन मिलते रहें। और साथ ही अगर दोस्तों आप हमारे whatsapp group से ऐड होना चाहते हैं तो डिस्प्ले पर नंबर दिया गया है, आप इस नंबर पर ज्वाइन लिखकर मैसेज सेंड कर सकते हैं, आपको हमारे whatsapp group से ऐड कर दिया जाएगा। तो मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय श्री महाकाल।